देख सकते हैं यह सारे मेटेरियल्स को रखा गया है और इधर अभी मिट्टी भराई का काम नहीं हुआ है देख सकते हैं चारों तरफ यहाँ पर यह कंस्ट्रक्शन के लिए जो गाड़ी है वो यहाँ पर आप चलते हुए देख सकते हैं पर देख सकते हैं एक साइड में जो स्टोन भी साया गया है जहाँ पर मिट्टी गिरा गया है इसके समतली करने का काम भी इस साइड का नहीं हो पाया है सबस्वागत है हमारे यूट्व चैनल इस रहे ब्लॉग में और अभी हम लोग मौजूद है खगडिया जिले में और सुल्तान गाज अगवानी ब्रिज का जो एप्रोच रोड है उसको हम दिखाने का परियास करेंगे यह अगवानी से लेकर के जो खगडिया जिले में पस आप इस साइड भी आप देख सकते हैं यहाँ पर जो सरक का निर्मान हुआ है यह फोर लेंज सरक है और आगे चलते हैं और आगे जो यहाँ पर निर्मान का काम चल रहा है वो आपको जो है दिखाने का हम परियास करेंगे चल रहे हैं और आगे भी इस सरक के निर्मान का ज मिट्टी ढुलाई का काम जो इस गाड़ी के दरा यहाँ पर किए जा रहा है और स्टोन बिचाने का जो काम हुआ है वो हुआ सकते हैं काफि सारा जो सै डिल कवा यहा पर रखा हुआ है है यह待 Är में बिचा गगियाникомbu दूसरी दूसरी तरफ देख सकते हैं कच्छी रूड है और यहां पर मिट्टी गिला गया है इसके समतली करने का काम भी इस साइड का नहीं हो पाया है एक साइड को पूरा समतल कर लिया गया है और उस पर कहीं के स्टोन भी मिछाया गया है काफी धूल वड़ा रस्ता देख सकते हैं गाडियों के गुजरने से जो है यहां पर यह दूल-दूल का मौसम हो गया है और यहां पर देख सकते हैं एक ओंबर ब्रीज बनाया गया है जहां कि आप नीचे से यहां पर पाल कर सकेंगे और आगे भी देखेज के सकते हैं जो सर कि निर्वान का चल रहा है और गाडियां भी देख सकते हैं जो यहां से आप देख सकते हैं जो पूरे सरक का चोडी करन का काम यहां पर हो चुका है और इसमें जो स्टोन भिछा करके संतली करन का काम पूरा के किया जा चुका है और आगे में देख सकते हैं यहां पर जो है मिट्टी गिराने का काम सरक को चोड़ा करके यहां पर मिट्टी को गिराने का काम किया जा रहा है और यह हैवा देख सकते हैं और जैसी भी जो है इस मेट्टी को यहां पर गिराने के बाद संतली करन का काम कर रहा है ऐसे बाहनों को देख सकते हैं जो सारे मैटरियल को लाने का ले जाने का काम कर रहा है हम लोग मौजूद हैं अभी यह इस्टेट हाइवे के पास जो की पसरहा से अगवानी तक का जो इस्टेट हाइवे 14 नमर का जाता था और वहीं पर जो है देख सकते हैं यहाँ पर एक ओबर बीज बनाया गया है यह पसरहा से जो अगवानी तक जाने का इस्टेट हाइवे था पुराना सरक वहाँ पर एक क्रॉसिंग बनाया गया है देख सकते हैं यहाँ पर यह फोर्ड लेन का जो है एक ओबर क्रॉसिंग बनाया गया है और नीचे से ये स्टेट हाइवे को देख सकते हैं जो आगे पसरह तक चला जाता है और इस साइड जो है ये अगवानी घार तक चला जाता था यहाँ पर एक क्रॉसिंग को तयार किया गया है देख सकते हैं ये सारे material को रखा गया है और इधर अभी जो है मिट्टी भडाई का काम नहीं हुआ है सारे मेटरियल्स को देख सकते हैं इधर भी ये सारे स्लाइडर को देख सकते हैं जो कि तरक को उचा करने के लिए देख सकते हैं आगे में एक पुलिया बनाया गया है यहां पर रोट क्रॉसिंग के लिए और उसको उचा करने के लिए यहां पर यहां पर देख सकते हैं और बीज को क्रॉस कराने के लिए यहाँ पर बनाया गया है यहाँ पर एक सरक ग्रामीन सरक है और यहाँ पर उस पुलिये को उचा करने के लिए जो साइड से प्लेट लगा जाता है यहाँ पर यह मेटरियल्स रखा गया है मिट्टी बराई का और रोड को जो है उचा करके यहाँ पर समतली करण का काम देख सकते हैं यह जैसी भी पॉकलन के द्वारा जो है किया जा रहा है काफी सारा जो है मेटेरियल और मिट्टी यहाँ पर रखा हुआ है और उसको जो है यहाँ पर बिछाने का काम देख सकते हैं हम आपको दिखाते हैं जो काफी सारे road crossings के लिए जो है छोटे छोटे पुलिया का जो है निर्मान किया गया है यहाँ पर काफी सारा graming सरक होने के बज़ा से जो है इस रोड को continuous और बिना रोक टोक के बनाने के लिए देख सकते हैं यहाँ पर काफी सारे पुलिया का निर्मान किया गया है एक पुलिया आप इधर देख सकते हैं और एक पुलिया देख सकते हैं यहाँ पर बना हुआ है और यह ग्रामीन सरक क्रॉस करता है और एक सामने में आप देख सकते हैं यहाँ पर एक पुलिया बना हुआ है और उसके आगे जो है एक और 14 नम्मर सरक का पुलिया बना हुआ है तो काफी सारे पुलिया का भी निर्मान जो है इस अप्रोच रोड में किया जा रहा है लोग देख रहे थे तो फ्रेंट साज हम लोग देख रहे थे अगवानी सुल्तान गंज ब्रीज का जो अप्रोच रोड का निर्मान हो रहा है अगवानी साइड से पस रहा है अगतिस तक लाइक किजेगा कमेंट किजेगा सेर किजेगा और चैनल को सब्सक्राइब नहीं के तो कि पर सब्सक्राइब कर लेजेगा तब तक के लिए जाएं दनेवाद